Hello everyone, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our YouTube channel shikshaalaya. तो आज हम बात करेंगे DSSB की जो परमानेंट टीचर्स की रिक्रूटमेंट निकली है उसके बारे में, और कोशिश करेंगे कि आपके सारे डाउट क्लियर कर सके कर सके। लेकिन अगर कुछ रह जाएगा तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं किसी न किसी माध्यम से आपकी क्वेरीज को फुलफिल करने की कोशिश करती हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, बहुत अच्छी न्यूज़ है, DSSB की परमानेंट टीचर यानी कि पीजीटी और टीजीटी दोनों की ही वैकेंसीज आई हैं। और इनका जो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, जो ये डेट है ये कल की ही डेट है, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन जो है वो आपके वो आपके शुरू हो जाएंगे 28 जुलाई से, ठीक है। 28 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे और 27 अगस्त तक रहेंगे, यानी कि पूरा पूरा आपको एक महीने का टाइम मिल रहा है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन के लिए। अब बात करें इसमें एप्लीकेशन के बारे में, देखिए वैसे तो नॉन टीचिंग स्टाफ की भी वैकेंसी आई है, लेकिन हम बात करेंगे सिर्फ टीचिंग स्टाफ वाले के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर 9 वाले सेक्शन से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर टीजीटी टीचर्स स्पेशल एजुकेटर की जो वैकेंसी आई है वो आई है 364 वैकेंसी जो है वो आपकी स्पेशल एजुकेटर की आई है, ठीक है। नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, 364। यहीं पर बात करें पीजीटी म्यूज़िक मेल की आई है, जो कि वैकेंसी है ये इस ये सिर्फ एक वैकेंसी है। पीजीटी में फाइन आर्ट्स पेंटिंग मेल, ठीक है, इसकी भी एक वैकेंसी है। टीजीटी उर्दू मेल की जो है 3 वैकेंसी है। टीजीटी उर्दू फीमेल की जो है वो भी 3 वैकेंसीज हैं। टीजीटी हॉर्टिकल्चर की 2 वैकेंसीज हैं। पीजीटी साइकोलॉजी आपकी 1 वैकेंसी है। पीजीटी साइकोलॉजी फीमेल आपकी 1 वैकेंसी है। पीजीटी कंप्यूटर साइंस आपकी 7 वैकेंसी हैं और पीजीटी कंप्यूटर साइंस फीमेल की 19 वैकेंसी हैं। पीजीटी पंजाबी फीमेल की आपकी 2 वैकेंसीज हैं। पीजीटी संस्कृत की फीमेल आपकी 21 वैकेंसीज हैं। यहीं पर बात करें पीजीटी संस्कृत फीमेल की तो ये 21 है और इंग्लिश वाले इंग्लिश मेल की आपकी 13 है, ठीक है। और पीजीटी इंग्लिश फीमेल की जो है वो 14 है। यहीं पर पीजीटी ई वी जी सी मेल की आपकी 19 है और पीजीटी ई वी जी सी फीमेल की आपकी 35 वैकेंसीज़ हैं, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं और रजिस्ट्रेशन मैंने आपको बता दिया। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड कर दूंगी और ये जो नोटिफिकेशन है ये मैं आपको टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगी एंड एज वेल एज आप DSSB की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पर जाके, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बता दूं आपको, एप्लीकेशन फ़ीस जो है आपकी वो 100 रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस है। और पे स्केल की बात करें तो पे स्केल टीजीटी के लिए जो पे स्केल इन्होंने निर्धारित किया गया है TGT के लिए पे स्केल जो है वो अराउंड सेवेंटी थाउजेंड समथिंग कुछ आपकी सैलरी बनेगी। और टीजीटी सॉरी टीजीटी के लिए यही बात करें पीजीटी के लिए तो पीजीटी के लिए जो आपकी सैलरी बनेगी वो आपकी अराउंड सेवेंटी फाइव प्लस ही बनेगी, ठीक है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड प्लस, ठीक है। अगर हम बात करें एज की तो पीजीटी के लिए आपकी थर्टी सिक्स एज है और यहीं पर बात करें आपकी पीजीटी में ओ टीजीटी की तो थर्टी टू है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और दूसरी चीज़ पीजीटी में आपका सब्जेक्ट कंसर्न में आपका मास्टर्स होना चाहिए, जैसे कि अगर आप म्यूज़िक से हैं, आप पीजीटी इंग्लिश से हैं, तो मतलब डिज़ायरेबल में आपको एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपके पास आपका मास्टर्स उसी सब्जेक्ट में होनी चाहिए, प्लस आपका बीएड भी मांगा है। और अगर बीएड नहीं है तो भी क्या ऑप्शन है वो आप देख लीजिएगा, एक वीडियो में मैंने आपको बता रखा है कि अगर बीएड नहीं है आपके पास तो आपके पास क्या अदर ऑप्शन है, जैसे कि किसी के पास पीएचडी है या फिर अगर आपकी फर्स्ट ईयर मतलब टेंथ ट्वेल्थ और आपका टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन प्लस आपका पीजी सिक्सटी परसेंट से अबव है, आ, मतलब फर्स्ट डिवीज़न है, तो आप एलिजिबल हो जाते हो विदाउट बीएड के लिए भी, ठीक है, ये याद रखिएगा। लेकिन मास्टर्स आपकी कंसर्न सब्जेक्ट में ही होनी चाहिए। दूसरी चीज़ मैं आपको यहाँ पर एक बार बता दूँ कि पीजीटी जितनी भी जॉब के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो ओबीसी सिर्फ दिल्ली के ही मान्य होंगे, अदर स्टेट वाले जो ओबीसी कैंडिडेट होंगे वो यहाँ पर जनरल कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे, ठीक है। और बाकी और बाकी डिटेल्स मैं डिटेल में आपको एक दो दिन में प्रोवाइड कर दूंगी, ताकि सारा कुछ, सारा सिलेबस क्या है, कैसे स्ट्रैटेजी अपनानी है, क्या चीज़ है, और जिन भी वैकें जो भी अभी वैकेंसी नहीं आई है तो प्लीज़ आप लोग ये याद रखिए कि वैकेंसी बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगी। हो सकता है डिले हो जाए, लेकिन इसी साल आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी, क्योंकि जैसे ही DSSB ने अपना कैलेंडर जारी किया था उसके अकॉर्डिंग तो काफ़ी लेट वैकेंसीज आई हैं अपडेट, लेकिन आ रही हैं, ये चीज़ याद रखिए। तो प्लीज़ आप लोग इससे रिक्वेस्ट है, DSSB का एग्ज़ाम ऐसे ही नहीं निकल जाता, अपनी तैयारी में लगे रहें और इंशाल्लाह आपका सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा और तैयारी में ज़रूर लगे रहिएगा, ठीक है। क्योंकि तैयारी अगर छोड़ दी ना तो फिर कुछ नहीं होना, चाहे एक वैकेंसी हो, चाहे दस हो, चाहे हज़ार हो, जिसकी तैयारी होगी वही सिलेक्ट होगा। ये बात आप कहीं भी लिख लीजिए, ठीक है। बिना तैयारी के हज़ार वैकेंसी क्या लाख भी होंगी तब भी आप सिलेक्ट नहीं हो सकते। तो ये याद रखिए कि तैयारी करिए और इंशाल्लाह आपका कुछ ना कुछ बेहतर होगा ही होगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि दिखाई रखा है मास्टर डिग्री में, और बाकी सारी डिटेल्स मैं आपको कल डिटेल में बता दूंगी। वैसे तो सारी चीज़ें मैंने ऑलमोस्ट आपको बता दी हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर बाई चांस कुछ रह गया हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कमेंट कीजिएगा।
ठीक है, और ये जो नोटिफिकेशन है ये मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगी ताकि आप खुद भी पढ़ सकें इसे। और देखिए ये चीज़ याद रखिए, थोड़ी सी हैबिट बनाइए खुद चीज़ों को अपने अकॉर्डिंग एनालाइज करने की, क्योंकि जब हम खुद से एनालाइज करते हैं तो हमारी जो थिंकिंग एबिलिटी है वो भी डेवलप होती है। ठीक है, तो मैंने कोशिश की है कुछ अच्छी चीज़ें आप तक पहुंचाने की, लेकिन अगर कुछ रह गया होगा तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और वैसे वैसे तो मैंने कोशिश की ही है, आ, मेरे अभी एग्ज़ाम्स चल रहे हैं इस वजह से थोड़ा सा मैं बिज़ी हूँ। ठीक है, तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, और कोई डाउट हो तो कमेंट करें। Thank you. और ये नोटिफिकेशन मैं शेयर कर रही हूँ टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। अब मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। Thank you.